What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Stellar family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। तो ये जो वीडियो है ये हर एक एग्जाम के लिए आप लोगों को फायदा पहुंचाने वाली है, चाहे आप लोग इंडिया के अंदर किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो। यहाँ पर यूपीएससी या ईपीएफओ लिखा हुआ है, इसका मतलब ये नहीं कि बस इन्हीं एग्जाम में फायदा पहुंचाएगी, आप लोगों को ये स्टेट के जितने भी एग्जाम होते हैं उनके अंदर फायदा पहुंचाएगी और किसी भी एग्जाम की आप लोग तैयारी कर रहे हैं ये एक अच्छा लेवल आप लोगों का तैयार कर देगी, ताकि आप लोग उस एग्जाम में जाकर कंफर्टेबल फील करो। बस आप लोग एक छोटा सा काम करना है, जैसे ही स्क्रीन पर आप लोगों को क्वेश्चन दिखेगा, मेरे आंसर बताने से पहले एक बार खुद से उसको अटेम्प्ट कर कर देखिए। इससे ये होगा अगर आप लोग उसको यहीं पर ही एक बार गलत कर लेंगे तो फिर एग्जाम में आप लोग उसको गलत नहीं करेंगे। सही होता है तो अच्छी बात है, गलत हो जाता है तो और भी अच्छी बात है। इसका मतलब ये होगा कि अब एग्जाम में आप लोग उसको याद रखोगे, क्योंकि गलती जो है नॉर्मली इंसान याद रख लेता है। तो इससे काफी अच्छा फायदा आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसी के साथ में वीडियो कंप्लीट होने के बाद में अपना स्कोर जरूर देखा कीजिए कि आप लोगों का स्कोर बढ़ रहा है या घट रहा है। अगर घट रहा है तो थोड़ा सा देखिए कहां पर कमी रह रही है, आप लोगों को उसके ऊपर किस तरीके से काम करना है, और बढ़ रहा है तो फिर अच्छी बात है और अच्छे से आप लोगों को फोकस देकर आगे बढ़ना है। और वीडियो सुनने के बाद में लगेगा कि पीडीएफ आप लोगों को चाहिए तो टेलीग्राम से जाकर इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के नीचे आप लोगों को इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, तो आइए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन जो बात कर रहे हैं यहाँ पर, ये हिस्ट्री के बारे में। हिस्ट्री में भी यहाँ पर बात की जा रही है यहाँ पर कृष्णा देव के बारे में, जो कि रूरल थे यहाँ पर विजयनगर एम्पायर के, ठीक है। तो इनके बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये आप लोगों को बतानी है। हिस्ट्री का क्वेश्चन है। पहले बोला गया यहाँ पर टैक्स रेट जो था ऑन लैंड वो फिक्स किया गया था depending on the quality of land, यानी कि जितनी अच्छी क्वालिटी लैंड की है उतना ही ज्यादा टैक्स लगेगा। पहली स्टेटमेंट। प्राइवेट जो ओनर होते थे, जो वर्कशॉप होती थी, उनको as a industrial tax pay करना पड़ता था, यानी कि उसको इंडस्ट्री माना जाता था। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ए में बोला जा रहा है वन ओनली, बी में बोला जा रहा है टू ओनली, सी में बोला जा रहा है बोथ वन एंड टू, और डी में बोला जा रहा है नाइदर वन नो टू। तो सही आंसर क्या है? ए, बी, सी या फिर डी। तो जिसका सही आंसर यहाँ पर ये इसका सी, यानी कि दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। सबसे पहले बात करते हैं विजयनगर एम्पायर के बारे में। विजयनगर एम्पायर जो कि लगभग साउथ इंडिया में आप लोगों को आज के डेट में कर्नाटका वाला रीजन, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरला और तेलंगाना वाला रीजन, तो ये बेसिकली रीजन इसके अंदर कवर किया जाता था। ये जो फाउंड किया गया था, यानी कि इसकी जो नींव रखी गई थी ये तेरह सौ छत्तीस में रखी गई थी। ये Harihara, H A R I H A R A, Harihara first थे जिनके द्वारा यहाँ पर अपने ब्रदर जिनका नाम था बुकारे, तो इनके द्वारा मिलकर यहाँ पर इस एम्पायर की नींव रखी गई थी। और देखिए उस टाइम पर जो बेसिक रिवेन्यू कलेक्शन हुआ करता था वो यहाँ पर लैंड रिवेन्यू टैक्सेशन से आप लोग बोल सकते हैं पैसा इकट्ठा किया जाता था। तो जो जमीन है वो अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड की जाती थी और उसकी जो पैदावार है उसका वन बाई सिक्स यहाँ पर राजा को जाता था। तो उसके तहत वहां पर जो पैसा इकट्ठा होता था फिर उसके हिसाब से वो अपना अपना जो भी यहाँ पर राजपाट है वो सब चलाते थे यहाँ पर उसके बेस पर। प्राइवेट ओनर जो है वर्कशॉप यानी कि जो काम करने वाले हैं, खासकर जिनकी दुकान वगैरह है, इंडस्ट्री तो बड़ी बड़ी उस टाइम पर हुआ नहीं करती थी, तो उनके ऊपर यहाँ पर इंडस्ट्री टैक्स भी लगा करता था। तो ये भी एक तरीका रिवेन्यू सोर्स था यहाँ पर। पर ज्यादातर जो सोर्स यहाँ पर था वो था एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर पे टैक्स लगाकर यहाँ पर जो पैदावार होती थी वहां से ज्यादातर रिवेन्यू ये इकट्ठा करते थे। तो आंसर हो गया सी। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने यहाँ पर बात करें जम्मू एंड कश्मीर के बारे में। तो जम्मू एंड कश्मीर में यहाँ पर ये J and K public safety act, जिसको पीएसए बोलते हैं आप लोग, पब्लिक सेफ्टी एक्ट, तो उसके बारे में बात की जा रही है और करेक्ट स्टेटमेंट पूछी गई है। तो पहले बोला गया यहाँ पर Jammu and Kashmir public safety act जो था यहाँ पर ये गवर्नर के द्वारा एसेंट दिया गया, यानी कि गवर्नर के द्वारा सहमति दी गई इसको 8 अप्रैल 1988 में। दूसरा बोला गया यहाँ पर ऑर्डर है यहाँ पर PSC के तहत इशू किया जाता है, जो डिविजनल कमिश्नर जो रहता है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, वो यहाँ पर ऑर्डर इशू करता है, उसकी बात की जा रही है। सही आंसर आप लोग को बताना है कि कौन सा सही आंसर है। ए में बोला जा रहा है ओनली वन, बी में बोला जा रहा है ओनली टू, सी में बोला जा रहा है both one and two, D में बोला जा रहा है नन ऑफ the above. तो कौन सा आंसर यहाँ पर सही है? जो सही आंसर है यहाँ पर इसका यह है बी, यानी कि सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है, फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर इनकरेक्ट है। ये 1978 है ना कि 1988। तो पब्लिक सेफ्टी की जो बात की जाती है, मान लीजिए जम्मू एंड कश्मीर के अंदर टिम्बर की लकड़ी है, वो वहां पर कोई काट पीट कर उनको बेच रहा है कमर्शियल एक्टिविटी के लिए इलीगल तरीके से बिना कहीं से परमिशन लिए हुए, तो पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत यहाँ पर उसके ऊपर केस चलाया जा सकता है। तो डिविजनल जो कमिश्नर है या फिर यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट जो मजिस्ट्रेट है वो यहाँ पर इसके खिलाफ वारंट जारी कर सकता है, डिटेन किया जा सकता है, बिना वारंट इशू के भी इस पर्सन को पकड़ा जा सकता है पब्लिक सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान में रखते हुए। ठीक है, तो आंसर यहाँ पर इसका बी हो गया। सीबीआई के बारे में क्वेश्चन है यहाँ पर, इसको बोलते हैं सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, यानी कि सेंट्रल की जो ब्यूरो है वो इन्वेस्टिगेट करती है, उसके बारे में क्वेश्चन है। पहले क्वेश्चन, पहले स्टेटमेंट में यहाँ पर बोला गया है कि जो ऑपरेट करती है under jurisdiction of ministry of personnel affair, जो ministry of personnel public grievance and pension, यानी कि इस मिनिस्ट्री के अंडर में यहाँ पर ये काम करती है आज की डेट में, पहली स्टेटमेंट। दूसरी स्टेटमेंट बोला गया कि हेड की जाती है सीबीआई में एक डायरेक्टर के द्वारा। तीसरी स्टेटमेंट बोला गया कि इसको स्टेब्लिश किया गया था सीबीआई एक्ट 1957 के तहत। करेक्ट स्टेटमेंट क्या है? ए में बोला गया वन एंड टू, बी में बोला गया टू एंड थ्री, सी में बोला गया वन एंड थ्री, डी में बोला गया ओनली थ्री। सही आंसर आप लोगों को बताना है ए बी सी या फिर डी। तो जो सही आंसर है यहाँ पर ये इसका ए, यानी कि फर्स्ट एंड सेकंड स्टेटमेंट सही है पर लेकिन थर्ड स्टेटमेंट गलत है। इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। देखिए अगर ये एक्ट के द्वारा बनाई जाए तो इसका मतलब है स्टैट्यूटरी बॉडी है, पर लेकिन ये स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है हमारी कंट्री में, ये एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है, यानी कि खुद का इसका कोई लॉ नहीं है जो यहाँ पर ये पिक्चर में आती है। 1941 का स्पेशल पुलिस एस्टेब्लिशमेंट एक्ट जो है तो उसके थ्रू यहाँ पर ये पिक्चर में आई अंग्रेजों के टाइम पर। वर्ल्ड वॉर जो सेकंड चल रही थी उसके टाइम पर जो करप्शन के केसेज हैं उनको चेक करने के लिए यहाँ पर बेसिकली इसको बनाया गया था। इसका जो मोटो है इंपार्शियलिटी, यहाँ पर इंडस्ट्री और इंटीग्रिटी, ये इसका मोटो देखने को मिलता है। और ये जो बेसिक हमारी कंट्री में जो काम करती है ये इन्वेस्टिगेशन का काम करती है। अगर कोई हाई प्रोफाइल केस निकल कर आते हैं, कोई ऐसी चीजें होती है कि जो कि सोसाइटी में लगता है काफी लार्ज स्केल पर इंपैक्ट डाल रही है, तो वो सारे केसेस इसके थ्रू निकल कर आते हैं। दिल्ली पुलिस एस्टेब्लिशमेंट एक्ट से अपनी पावर लेती है, यानी कि खुद का इसका कोई एक्ट नहीं है। अगर बात करें कि दिल्ली जिसका डायरेक्टर होता है वो कौन अपॉइंट करता है, इसका डायरेक्टर अपॉइंट किया जाता है प्राइम मिनिस्टर चेयरपर्सन रहते हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन उसके मेंबर रहते हैं और chief justice of India member रहते हैं, या फिर अपनी जगह वो किसी और को जज को अपॉइंट कर सकते हैं एज ए यहाँ पर मेंबर। तो यानी कहने का मतलब है तीन मेंबर की कमेटी यहाँ पर सीबीआई के डायरेक्टर को यहाँ पर अपॉइंट करती है ताकि इंडिपेंडेंट एक बॉडी रहे, इंक्वायरी कर सके प्रॉपर मैटर में। आंसर क्या हो गया? आंसर हो गया इसका ए। काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं, कई बार क्वेश्चन डायरेक्ट आप लोगों से बन जाते हैं। आगे चलते हैं।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर टी से रिलेटेड है यहाँ पर, यानी कि जो चाय होती है उसके बारे में बात की जा रही है, तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये आप लोगों को बताना है। पहली यहाँ पर जो बोला जा रहा है ये गोल्डन बटरफ्लाई के बारे में बात की जा रही है, ठीक है। तो इसके बारे में एक एक स्टेटमेंट देख लेते हैं। गोल्डन बटरफ्लाई एक स्पेशल एक स्पेशलिटी है यहाँ पर टी की, पहली स्टेटमेंट। दूसरा बोला गया यहाँ पर ये ये ओनली प्रोड्यूस होती है अरुणाचल प्रदेश के अंदर। तीसरा बोला गया यहाँ पर जो यहाँ पर गोल्डन बटरफ्लाई है यहाँ पर टी बड से बनती है, ना कि टी लीव से। नॉर्मल जो चाय बनती है वो पत्तियों से बनती है, पर लेकिन यहाँ पर बड से बनती है। वो क्या होता है उसके बारे में हम लोग अभी जाने। कली बोल सकते हैं, फूल खिलने से पहले जो कलियां होती है उसकी बनती है। करेक्ट स्टेटमेंट क्या है? ए में बोला गया वन एंड टू, बी बोला गया टू एंड थ्री, सी बोला गया वन एंड थ्री, डी बोला गया ओनली वन। सही आंसर क्या है? सही आंसर है इसका यहाँ पर सी, यानी कि one and three. Second statement गलत है। आसाम के अंदर डिब्रूगढ़ वाले एरिया में ये बेसिकली पाई जाती है, ना कि अरुणाचल प्रदेश के अंदर। और इसी के साथ में आप लोग यहाँ पर इसको देख सकते हैं, ये कुछ ऐसा जिससे कली बनने से पहले जो फूल नहीं होता है, जो जो फूल बनने से पहले जो कली होती है तो उससे ये बनाई जाती है। नॉर्मल जो चाय है वो पत, जो यहाँ पर उनकी जो पत्तियां होती हैं उससे बनाई जाती है। तो ये बड से बनाई जाती है, ना कि टी लीव से बनाई जाती है। ये इसकी स्पेशलिटी है। अभी एक किलोग्राम जो टी है यहाँ पर ये पिछहत्तर हजार रुपये की बेची गई, जो कि काफी बड़ी क्वांटिटी आप लोग बोल सकते हैं, एक अलग ही रिकॉर्ड इसके द्वारा बनाया गया। तो इसकी वजह से भी ये न्यूज में थी। तो आंसर यहाँ पर इसका सी हो गया। आगे चलते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर बात की जा रही है किसके द्वारा प्रिपेयर किया जा रहा है यहाँ पर desertification and land degradation atlas, यानी कि एक तरीका मैप है जो कि यहाँ पर बात करता है जो मरुस्थलीकरण हो रहा है और भूमि का जो बर्बाद हो रही है, यानी कि जो क्षय हो रही है भूमि, उसके बारे में बात की जा रही है, ठीक है। तो क्षरण हो रहा है भूमि का, उसके बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। तो भूमि के बारे में एक उसका एटलस तैयार किया जा रहा है, जैसे फिजिकल मैप आप लोग देखते हैं, पॉलिटिकल मैप देखते हैं, ऐसे यहाँ पर कहाँ कहाँ पर जमीन बर्बाद हो रही है उसका मैप किसके द्वारा तैयार किया जा रहा है, इसरो के द्वारा। तो Indian Space Research Organisation, Ministry of Environment, Ministry of Rural Development, Ministry of Meteorological Department, दो इंडियन मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट आईएमडी, जो कि अर्थ एंड साइंस के अंडर में आता है। तो कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है, ए बी सी या फिर डी? सही आंसर यहाँ पर इसका ए, यानी कि फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। इसरो के द्वारा यहाँ पर ये स्टेटमेंट है जो कि यहाँ पर ये काम किया जा रहा है अलग अलग डिपार्टमेंट के साथ मिलकर, ताकि जहां जहां पर जो मिट्टी बर्बाद हो रही है उसको ढंग से चेक किया जा सके और फिर से उसको सही किया जा सके। ये हो गई पहली स्टेटमेंट। दूसरी स्टेटमेंट यहाँ पर यह है जो इंपॉर्टेंट आप लोगों से क्वेश्चन बन सकता है कि वर्ल्ड जो यहाँ पर जो यहाँ पर पर्टिकुलर जो डे है इससे रिलेटेड वो कौन सा डे है और किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है, जिसको बोलते हैं world day to combat the desertification. तो ये किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है, तो ये सत्रह जून को सेलिब्रेट किया जाता है कि कैसे हम लोग जो वर्ल्ड में ऑल ओवर वर्ल्ड में जो मिट्टी है उसको हम लोग इंप्रूव कर सकते हैं ताकि आने वाली जनरेशन को कम से कम नुकसान न देखने को मिले। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर डिफेंस से रिलेटेड बात की जा रही है A S R double A M recently news में ये क्या है। सबसे पहले जो बात की जा रही है यहाँ पर ये बोला जा रहा है short range air to air missile. मैंने आप लोगों को बोल दिया ऑलरेडी डिफेंस रिलेटेड है तो आंसर आप लोग समझ गए, पर लेकिन डायरेक्ट आप लोगों से कोई बोलता कि ये क्या है तो आप लोग नहीं अंडरस्टैंड कर पाते। दूसरा बोला जा रहा है software for digitisation of archaeological museum. तीसरा बोला जा रहा है नेक्स्ट जनरेशन जो सीक्वेंसिंग एनर्जी फैसिलिटी, ठीक है ना। तीसरा बोला जा रहा है पावरफुल एक्सरे स्पेस टेलीस्कोप। तो कौन सा स्टेटमेंट सही है, ए बी सी एफ डी? सही आंसर है यहाँ पर इसका ए, यानी कि ये वाला सही है। इसके फुल फॉर्म क्या है यहाँ पर, तो ये भी आप लोग याद रखते हैं, और किसके द्वारा ये बनाया जा रहा है ये भी, दोनों पॉइंट आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है।
पहले फुल फॉर्म जान लेते हैं। फुल फॉर्म है इसकी एडवांस शॉर्ट रेंज, ए से हो गया एडवांस शॉर्ट रेंज, यहाँ पर जो यहाँ पर short range air to air missile, ठीक है, तो ये इसकी फुल फॉर्म हो गई। ये जो है यूरोपियन जो एजेंसी है उसकी यहाँ पर ये बेसिक मिसाइल है। हमारी कंट्री में जैगवार के ऊपर लगाया जा रहा है और सुखोई थर्टी पर लगाने की कोशिश एयरफोर्स के द्वारा इसको की जा रही है। तो एयर डिफेंस सिस्टम को अच्छा डेवलप किया जा रहा है इसकी हेल्प से। तो ये हमारी कंट्री में एयरफोर्स के लिए यहाँ पर यूज की जा रही है, जिसकी वजह से रिसेंटली अभी न्यूज में थी। तो आंसर इसका ए हो गया। आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर बात की जा रही है एक ऑपरेशन जिसका नाम रखा गया ऑपरेशन थ्रस्टी, यानी कि प्यासा। तो कौन सा स्टेटमेंट इससे रिलेटेड करेक्ट है? पहले बोला गया कि ऑपरेशन थ्रस्टी यहाँ पर लॉन्च किया गया, ये यहाँ पर बेसिकली जो सेल की जा रही है अनऑथराइज्ड पैकेज ड्रिंकिंग वाटर, उसके ऊपर ध्यान रखने के लिए। दूसरा यहाँ पर ये जो हमारी कंट्री में रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स है यहाँ पर, उसके द्वारा यहाँ पर ये लॉन्च किया गया है। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ए में बोला जा रहा है वन ओनली, बी में बोला जा रहा है टू ओनली, सी में बोला जा रहा है both one and two, D में बोला जा रहा है नन। तो ए बी सी एफ डी सही आंसर क्या है? सही आंसर यहाँ पर इसका सी, ये इनके दोनों स्टेटमेंट सही है, वन और टू दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है। ऑपरेशन जो थ्रस्टी यहाँ पर, इसके बारे में आप लोग डिटेल में थोड़ा समझ लीजिए कि क्या क्या बातें यहाँ पर सही है, क्या क्या बातें सही हैं, एक एक कर कर जान लेते हैं। तो यहाँ पर जो ऑपरेशन थ्रस्टी है यहाँ पर ये ये इंडियन रेलवे के द्वारा लॉन्च किया गया, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के द्वारा, जो भी अनऑथराइज्ड पैकेज वाटर है, यानी कि यानी कि किसी कंपनी का वाटर नहीं है। कई बार आप लोग कई सारी उल्टी सीधी जो अलग अलग तरीके के मॉडल देखने को मिलते हैं, बोतलें आप लोग ले लेते हैं सस्ते में। कई बार तो ऐसा होता है कि एक एक दो दो रुपए में भी पूरी बोतल वो दे देते हैं ना, तो वो कहने के लिए यहाँ पर बोतल के अंदर पैक रहता है, बहुत गलत तरीके से पैक किया जाता है। इसलिए मैं कई बार आप लोगों को सजेस्ट भी करता हूँ, कहीं भी आप लोग ट्रेवल करें तो खुद की बोतल रखें और उसमें खुद के घर का पानी रखें आप लोग, ठीक है। बाहर से पानी लेने से बचें, क्योंकि पानी भी कई बार अच्छा नहीं मिलेगा, या फिर अगर ले सकते हैं तो किसी ट्रस्टेड जो ब्रांड का ही पानी लें, वरना इधर उधर से भरकर पानी लाया गया होगा तो आप लोगों को बीमारी का शिकार बना सकता है, ठीक है। तो ये इंडियन रेलवे के द्वारा स्टार्ट किया गया, खासकर रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के द्वारा, ताकि जो जनता रेलवे ट्रेवल कर रही है उनको रोका जा सके। बहुत सारे लोगों को पकड़ा भी गया ये हरकतें यहां पर करते हुए इस पर्टिकुलर एक्ट के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने यहाँ पर बात कर रहे हैं, जिससे आप लोगों को पता है कि कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा एटमॉस्फेयर में बढ़ती जा रही है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए कई सारे स्टेप उठाए जा रहे हैं क्लाइमेट चेंज के थ्रू। तो यहाँ पर एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटी है, यानी कि इंसानों के द्वारा जो हरकतें की जा रही है तो उसको रोकने का कोशिश की जा रही है। तो कौन कौन सी ऐसी चीजें हैं जो यहाँ पर काफी इंपैक्ट डालती है, उनको कम किया जा सकता है। सबसे पहले बात की जा रही है यहाँ पर अबेंडेंट करने की, रोकने के लिए अनइकोनॉमिक कोल जो यहाँ पर कोयला यूज किया जाता है, ठीक है, उसको रोकने के लिए। डिप्लीट करने के लिए जो ऑयल और गैस रिजर्वायर है, तीसरा बोला जा रहा है। सब टेरेन जो डीप सलाइन फॉर्मेशन होता है, ये क्या होता है बेसिकली, ये यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा जो नमक से रिलेटेड जो खासकर भरा हुआ जो पानी होता है, वो पानी होता है खासकर जमीन के अंदर, वो काफी लार्ज जो रिजर्वायर माना जाता है सीओ टू का, कार्बन डाइऑक्साइड का, तो उसके बारे में बात की जा रही है। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ए में बोला जा रहा है वन एंड टू ओनली, सी में बोला जा बी में बोला जा रहा है थ्री ओनली, सी में बोला जा रहा है वन एंड थ्री, डी में बोला जा रहा है वन टू एंड थ्री। तो सही आंसर क्या है? A B C F D. सही आंसर है इसका डी, यानी कि तीनों ही यहाँ पर काफी नेगेटिव इंपैक्ट डालते हैं। अगर तीनों को ही कंट्रोल किया जाए तो हम लोग काफी लार्ज स्केल पर एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटी यानी कि इंसानों के द्वारा की गई हरकतें उनको रोक सकते हैं। और आप लोगों को पता है आईपीसीसी की रिपोर्ट के तहत भी यहाँ पर ये बातें बोली गई हैं कि एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटी को रोकना पड़ेगा अगर आप लोग इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट और इन्वायरमेंट से रिलेटेड सॉल्यूशन निकालना चाहते हैं तो।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पास्ट में एग्जाम में पूछा जा चुका है अलग अलग एग्जाम में, तो काफी इंपॉर्टेंट है। बटलर कमेटी 1927 1927 1920 1927, तो कौन सी स्टेटमेंट इससे रिलेटेड करेक्ट है? बात की जा रही है डिफाइन किया गया जुडिशन सेंटर और प्रोविंसेस, उनके बीच में क्या क्या एरिया है उसको डिफाइन किया गया। डिफाइन किया गया power of secretary of state for the India, impose किया गया सेंसरशिप और नेशनल प्रेस के ऊपर, यानी कि जो हमारी कंट्री में प्रेस थी उसके ऊपर यहाँ पर ये सेंसरशिप लगाया गया, यानी कि मीडिया के ऊपर। इंप्रूव किया गया relationship between government of India और इंडियन स्टेट। तो कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर सही है ये आप लोगों को बताना है। तो आंसर ए बी सी या फिर डी। सही आंसर है यहाँ पर इसका डी, यानी कि थर्ड स्टेटमेंट, ये फोर्थ स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। अगर यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बोला जा रहा है 1927 में, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है ब्रिटिश गवर्नमेंट, यानी कि उन्हीं के अंडर यहाँ पर ये गवर्नमेंट थी और वही यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चला रहे थे। तो उसके बीच के रिलेशन, हमारी कंट्री के जो राज्य रजवाड़े थे उनके बीच में कैसे रिलेशन होने हैं, बेसिकली उसका खाका तैयार यहाँ पर करने की कोशिश की गई थी बटलर कमेटी के थ्रू, ठीक है। तो ऐसा आप लोग बोल सकते हैं, ओके। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से कई बार पूछा जा चुका है कि आजादी से पहले जो सेंटर और राज्य के बीच में रिलेशनशिप किसके हिसाब से सही करने की कोशिश की गई, तो यह है बटलर कमेटी, ओके, 1927 की। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों को बात कर रहे हैं यहाँ पर फैक्ट्री एक्ट के बारे में, जो कि 1881 का था। तो अंग्रेजों के टाइम पर हमारी कंट्री में जिस तरह की हरकतें की जाती थी तो कई सारे एक्ट भी बनाए गए अलग अलग प्रोविजन के साथ में, अलग अलग रीजन की वजह से। फैक्ट्री एक्ट 1881 का बोला जा रहा है पास किया गया था, ये ध्यान रखते हुए ताकि इंडस्ट्रियल जो वर्कर हैं उनकी वेज को फिक्स किया जा सके और अलाउ किया जा सके वर्कर को ट्रेड यूनियन फॉर्म करने के लिए। दूसरा बोला गया एन एम लोखंडले, ठीक है ना। तो ये बोला जा रहा है कि एक इंपॉर्टेंट पॉइंटर थे हमारी कंट्री में, खासकर लेबर मूवमेंट के ब्रिटिश ऑफ इंडिया के टाइम पर। करेक्ट स्टेटमेंट बताइए। ए में बोला जा रहा है वन ओनली, बी में बोला जा रहा है टू ओनली, सी में बोला जा रहा है both one and two, D में बोला जा रहा है नाइदर वन नो टू। सही आंसर क्या है? ए बी सी या फिर डी। तो सही आंसर है यहाँ पर इसका बी, यानी कि सेकंड स्टेटमेंट। आप लोग खुद सोचिए, कोई ऐसा एक्ट बनाएंगे क्या अंग्रेज कि हाँ यहाँ पर अच्छे से फिक्स कर दी जाए जो वर्कर है उनकी जो सैलरी है, वेज वगैरह, इसी के साथ में ट्रेड यूनियन वो फॉर्म कर सके ताकि इनके खिलाफ प्रोटेस्ट कर सके, क्या ऐसी चीजें अलाउ करेंगे? तो ऐसा कुछ नहीं था यहाँ पर, ऐसा कुछ नहीं किया गया। यहाँ पर बस कुछ बातें की गई ताकि जो बच्चे हैं सात साल से नीचे वो काम न कर सके और थोड़ी बहुत कंडीशन सुधारी जा सके वर्कर की। तो फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है। पर लेकिन एन एम लोखंडले जो थे यहाँ पर, ये काफी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी थे जिनके द्वारा वर्कर को ध्यान में रखते हुए कई सारे मूवमेंट चलाए गए और हमारी कंट्री में वर्कर की कंडीशन को सुधारने की कोशिश की गई। तो बी आंसर यहां पर करेक्ट है जो कि सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट यहां पर इनकरेक्ट हो गई। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। I hope कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। अगर इस लेक्चर की पीडीएफ आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो टेलीग्राम से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और इसी के साथ में मेरे साथ कनेक्ट रह सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर। सारे अकाउंट वीडियो के नीचे आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, जो कि होगा द हिंदू न्यूज़पेपर का डिस्कशन। शानदार तरीके से आप लोग उसको एंजॉय करते रहिए। Thanks a lot for listening. बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। तब तक के लिए जय हिंद।